प्रिय छात्रों नमस्कार। NCERT गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। हम लोग प्रश्नावली चार दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक तीन अब सॉल्व करेंगे, जिसमें दो प्रश्न दिए गए हैं और दोनों के हमें मूल ज्ञात करने हैं। तो आइए सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है x माइनस एक बटे एक्स बराबर तीन, जहां x बराबर जीरो, x बराबर नहीं है जीरो। इसका मतलब ये है x का मान जीरो नहीं है और कुछ भी हो सकता है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, जब भी ये क्वेश्चन पेपर में आए तो आपको सबसे पहले दिया गया समीकरण पूरा लिख लेना है। तो इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं, दिया गया समीकरण। इसके बाद यहाँ पर बटे में x है, तो जब भी जो जो भी संख्या बटे में होती है उसको हटाने के लिए आप उसी संख्या से पूरे समीकरण में गुणा कर दोगे, क्योंकि हमें इस तरफ का इस टाइप का समीकरण चाहिए, या तो x वर्ग माइनस दो एक्स प्लस तीन बराबर जीरो यानी वर्ग समीकरण जैसा रूप चाहिए, ताकि हम उसे द्विघात समीकरण से सॉल्व कर सकें। तो हमें बटे वाली संख्या को हटाना होगा, हमें एक लीनियर यानी सीधा समीकरण चाहिए, हमें ये बटे वाला समीकरण नहीं चाहिए। तो ऐसी स्थिति में हम पूरे समीकरण में x से गुणा करेंगे, तो हम लिख लेंगे पूरे समीकरण में x से गुणा करने पर। जब हम पूरे समीकरण में x से गुणा करेंगे तो हमारा समीकरण जो है वो था x माइनस एक बटे x बराबर तीन, ये हमारा समीकरण है। यहाँ भी हम x से गुणा कर देंगे, यहाँ भी x से गुणा कर देंगे और यहाँ भी हम x से गुणा कर देंगे, तो x x x वर्ग आ जाएगा। यहाँ पर ऊपर का x और नीचे का x दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो बचेगा केवल एक माइनस वन बराबर, यहाँ पर तीन का गुणा x में होगा तो आएगा थ्री एक्स। तो आप इसको पहले x वर्ग वाला लिखिए, फिर x वाला लिखिए और फिर बाद में अचर राशि आप लिख सकते हैं और बराबर में जीरो लेंगे। तो पहले x वर्ग वाला लिखते हैं। इसके बाद यहाँ पर थ्री एक्स लिखा है, ये इसमें कोई भी साइन नहीं है तो ये प्लस का माना जाता है, और प्लस की संख्या इस तरफ आएगी तो माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा, और माइनस वन जो है इसको हम उस तरफ नहीं ले जा रहे हैं, केवल इसी तरफ ही है, तो माइनस वन ही रहेगा और बराबर में आएगा जीरो। कहने का मतलब है x वर्ग हमने ज्यों का त्यों लिखा और प्लस का जो थ्री है, थ्री एक्स है, इसको इस तरफ ले आए तो ये माइनस का हो गया और माइनस वन ज्यों का त्यों रहा और बराबर में जीरो। अब आप देख रहे हैं कि यह एक वर्ग समीकरण बन चुका है, तो हम इसको लिख सकते हैं। जब हम पूरे समीकरण में x से गुणा करेंगे तो हमारा समीकरण बनने वाला है x वर्ग माइनस तीन एक्स माइनस वन बराबर जीरो। तो ये हम यहाँ पर लिखेंगे। अब एक्स वर्ग माइनस वन बराबर थ्री एक्स, पहले तो ये बनेगा, अब इसका पक्षांतर कर लेते हैं तो एक्स वर्ग ये प्लस का इस तरफ आएगा तो माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा और ये माइनस वन बराबर जीरो। अब ये एक वर्ग समीकरण बन चुका है और वर्ग समीकरण की तुलना हम लोग वर्ग समीकरण से करेंगे, ए एक्स वर्ग plus b x plus c बराबर जीरो, और उसके बाद हम द्विघातीय सूत्र का यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे उपरोक्त समीकरण की तुलना, उपरोक्त समीकरण की तुलना वर्ग समीकरण ए एक्स वर्ग plus b x plus c बराबर जीरो से करने पर। तो चलिए तुलना कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर x वर्ग है तो यहाँ पर भी x वर्ग है, तो a का जो मान है वो x वर्ग का कोई भी गुणांक नहीं है तो यहाँ पर एक माना जाता है, तो a का मान आएगा एक। यहाँ पर x है, यहाँ पर भी x है, b का जो मान है वो है माइनस थ्री, तो यहाँ पर b बराबर आएगा माइनस थ्री। यहाँ पर c जो है, c का पूरा मान आता है माइनस वन, तो आप यहाँ पर लिखोगे c बराबर माइनस वन। तो इस तरीके से आप a, b और c के मान निकाल लोगे। इसके बाद हम द्विघातीय सूत्र का यूज करेंगे, इसे हम श्रीधराचार्य सूत्र भी बोलते हैं। तो हम हेडिंग डाल देते हैं द्विघातीय सूत्र। द्विघातीय सूत्र मैंने आपको बताया था कि याद करना पड़ेगा, और ये द्विघातीय सूत्र होता है x बराबर minus one minus b plus minus under root b square minus four a c बटे टू ए। तो इसको आप याद कर लेना है। चलिए इसको हम लिख लेते हैं। तो द्विघातीय सूत्र होता है x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसको लिखने के बाद अब आप इसमें मान रखेंगे। सबसे पहले बराबर के नीचे हम बराबर लगा लेते हैं और माइनस लिखा है तो ये माइनस लगा लेते हैं, और b का मान है माइनस थ्री, तो b की जगह पर हम माइनस थ्री लिख देते हैं। इसके बाद प्लस माइनस है तो हम यहाँ पे प्लस माइनस लगा देंगे, अंडर रूट लगा देंगे। b का मान माइनस थ्री है इसलिए माइनस थ्री का यहाँ पर वर्ग लगा देना है। फिर माइनस लगा है तो आप माइनस लगा दीजिए, फिर चार लिखा है तो चार लिख दीजिए, ए का मान आप ब्रैकेट में एक रख दीजिए, और c का मान माइनस वन रख दीजिए। इस तरीके से आप कर सकते हैं। और बटे में आपको टू ए लिखना है, यानी टू ए का मान आप गुणा में भी लिख सकते हैं, एक है तो आप यहाँ पर एक लिख दीजिए। आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व कर लेंगे तो माइनस माइनस प्लस आएगा और यहाँ पर थ्री हो जाएगा, माइनस माइनस का प्लस बन जाएगा और ये थ्री रहेगा, प्लस माइनस ये ज्यों का त्यों प्लस माइनस। इसके बाद हम यहाँ पर रूट लगा लेंगे। यहाँ पर माइनस थ्री माइनस थ्री के ऊपर वर्ग लगा है तो इसको आपको मालूम है क्या आएगा, माइनस थ्री जो है इसको दो बार लिखते हैं, माइनस थ्री माइनस थ्री, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और तीन का नौ हो जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पर नौ लिख सकते हैं। यहाँ पर माइनस है और यहाँ पर भी माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और चार एकम चार एकम चार ही होगा, तो बटे दो एकम दो रहेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर इसको ज्यों का त्यों लिखेंगे और प्लस माइनस नौ और चार हो जाएंगे तेरह और बटे आ जाएगा दो। तो ये है हमारा x का मान। अब इसमें दो साइन है, प्लस है और माइनस है, तो एक बार धन चिन्ह लेंगे और एक बार ऋण चिन्ह लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग धन चिन्ह लेंगे, तो हम लिखेंगे धन चिन्ह लेने पर, तो यही चिन्ह हम लिखेंगे x बराबर three plus under root thirteen upon two, और ऋण चिन्ह लेने पर आएगा, ऋण चिन्ह लेने पर तो ये आएगा x बराबर three minus under root thirteen upon two. तो इस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं और आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। और सभी वीडियोस देखने के लिए आप free Online coaching की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जा सकते हैं और अपना अध्ययन जारी कर सकते हैं। Thank you.